इन्फिनिक्स अभी अच्छा काम कर रहा है और हाई प्राइस में वी फोन लॉंच कर रहा है रिसेंटली इन्फिनिक्स उसके नोट सीरिस में नोट 12 टार्वो लॉंच कर दिया है 15,000 में और इसी 15,000 में आईकू किलार स्मार्टफोन लेकर बैठा है आईकू Z644 वाट दोनों ही फोन 15,000 में मिलता है दोनों ही फोन का पार्फरमेंस कड़ाग है दोनों ही फोन का डिस्प्ले सुपार है दोनों ही फोन का बैटरी जबरदस्त है आज इस वीडियो में दोनों फोन के बीच डीटेल कंपरिजन करूंगा और मैं आप लोगों को बताऊंगा दोनों फोन में से कौनसा फोन बेश्ट है या कौनसा फोन आप लोगों को लेना चाहिए चैनल में न्यू हो सस्क्राइब करके विलाइकन को दबा कर मुझे सपोर्ट कर साकते हो सबसे पहले डीजाइन के बारे में बात करते हैं आईको जेट सिक्स फोर्टी फोर वाट का जो डीजाइन है वो थोड़ा सा अलग है बैक सेट की तरब देखोगे ग्लॉसी पैनल दिया गिया है एक अत्रंगी डीजाइन है बहुत सारे लोगों को ये डीजाइन पसंद भी आएगा और बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं भी आएगा परसोनली मुझे इसका डीजाइन जो है वो काफी अच्छा लगा यहाँ पे फ्लैट एजस बेगरा नहीं है हाथ में कमफर्डिबल बेगरा काफी अच्छा देता है बहुती लाइट वेड है और इसका जो कैमेरा का स्टाइल है वो फ्लैक्सिब जैसा रपता है बड़ा ब इसका जो कैमेरा का मर्डियोल है यह भी बहुत चारे लोगों को पसंद आने वाला है दोनों फोन का जो डीजैन है वो बिलकुल अलग-अलग है लेकिन यूनिक डीजैन है जदतर लोगों को दोनों फोन का जो डीजैन है वो पसंदी आएगा डिस्प्ले के पास देखोगे iqoo के फोन में 6.44 इंच का Full HD Plus AMOLED डिस्पले दिया है यहाँ पर वीडियो क्वालेटी बेगरा जबड़ दस्त है AMOLED डिस्पले में वीडियो क्वालेटी ओबियसली जबड़ दस्त होता ही है आउट्डोर में इस फोन को मैंने यूज किया हूँ आउट्डोर ब्रैटनेस जो है वो काफी अच्छा है काफी अच्छी तरिके से दिखाई देता है इन्फिनिक्स के फोन में 6.7 इंच का काफी बड़ा Full HD Plus यहाँ पर भी AMOLED डिस्पले मिलता है इसका भी वीडियो क्वालेटी काफी अच्छा मिलेगा यहाँ पर हजार निट्स का ब्रैटनेस है यानि कि आउट्डोर में और भी ज़्यादा ब्रैट डिस्पले यहाँ पर मिल जाएगा आइकू से आइकू का डिस्पले ब्रैट है लेकिन आइकू के डिस्पले से इन्फिनिक्स का डिस्प्ले बहुत ज़दा प्राइड है दोनों ही फोन में 4G चिपसेट मिलता है आइको में Qualcomm Snapdragon 680 चिपसेट दिया है और इन्फिनिक्स के फोन में Mediateka Helio G96 चिपसेट दिया है दोनों फोन को साइट बाई साइट में बहुत जल्द gaming comparison करूँगा PUBG Gaming comparison और मैं आप लोगों को बताऊँगा दोनों फोन में से कौन सा फोन बेस्ट है गेमिंग के लिए इसी चैनल में 3-4 दिनों के अंदर वो वीडियो आजाएगा बहुत जल्द आएगा उसके लिए थोड़ा सा इंतेजार कर लो और हाँ सस्क्रेब नहीं किये तो सस्क्रेब करके बेलेकन को भी दबा देना ताकि मैं जब भी गेमिंग वीडियो आपलोड करूँ आपके पास notification सबसे पहले जाए दोनों ही फोन में 5000 डेमेज का बैटरी मिलता है बैटरी जो लाइब है दोनों ही फोन में आपको सेम मिलेगा हाँ कभी कबर 19-20 का फरक हो सकता है लेकिन सेम से मिलेगा ये मान के चल सकते हो लेकिन जो चारजर है ओ अलग-अलग है इन्फिनिक्स के फोन में 33 वाट का फास्ट चारजर मिलता है फुल चारज होने के लिए एक घंटा 10 मिनिट के असपस लग जाएगा उसी जगा में आईकू में 44 वाट का चारजर मिलता है आईकू एक घंटे के अंदर फुल चारज कर देता है तो यहाँ पे थोड़ा सा डिपारेंस है आईकू जल्दी जल्दी चारज करता है आईकू यहाँ पे फास्ट चारजर दिया है इसके वज़े से फोन के नाम में भी चारजर एड़ कर दिया है 44 वाट आईकू इंडिस्पले फिंगर्पिंट सेंसर के साथ आता है लेकिन इंफिनिक्स साइट माउंटन फिंगर्पिंट सेंसर है तो यहाँ में थोड़ा सा प्रीमियम जैसा लगेगा आईकू क्योंकि अगर आप भीड में इंडिस्पले फिंगर्पिंट सेंसर से फोन को ओपेन कर रहे हो ना बहुत चारे लोग एक अलग तरीके से देखता है और इंडिया में ऐसा होता है मैं खुद एक्स्पिरियंस कर चुका हूँ एस तरह चीज़ उसके लिए मैं आप लोगों को बतार रहा हूँ इंडिस्पले फिंगर्पिंट सेंसर के बज़े से बहुत सरे लोग आईको के फोन खरीदेगा लेकिन इंफिनिक्स के फोन में साइट माउंटें फिंगर्पिंट सेंसर है ओही नॉर्माली हर फोन में आता रहता है दोनों ही फोन एंडुरेड 12 के साथ आता है लेकिन जो UI है वो अलग-अलग है Vivo में FunTouch OS 12 मिलता है और उसी जगा में Infinix में XOS 10.6 मिलता है Infinix UI में मार खा जाता है तोड़ा सा laggy UI है तोड़ा सा बेकार सा UI लगता है Infinix अगर उसके UI में सुधार ना शुरू कर देना तो बड़िया हो जाएगा परसोनली मुझे FunTouch OS बहुत पसंद है बहुत सारे भरवर के features बगरा FunTouch OS में देखने को मिलता है जो की Infinix के phone में नहीं है कैमेरा के पास देखते है IQ के phone में back side की तरफ त्रिपल कैमेरा सेटाब है 52-2 और 16 मेगबिक्सल का सेलफी कैमेरा मिलता है Infinix के phone में भी सेम 52-2 त्रिपल कैमेरा और 16 मेगबिक्सल का सेलफी कैमेरा अबियसली कैमेरा में कोई भी कम्प्रोमाइस नहीं है IQ उनना रहेगा Vivo का साब ब्रेंड है IQ अबियसली Vivo जाना सता है कैमेरा के लिए IQ का कैमेरा भी काफी अच्छा है कुछ कैमेरा संपल में आब लोगों को IQ का दिखार हूँ यहाँ पे देख लिजे ठीक आगा है जबरदस्त है Infinix से बेटार आब लोगों को IQ का कैमेरा संपल मिलेगा आप बात करते है Storage and Price के बारे में IQ में तीन वेरियंट आता है 4GB 60, 4GB 14,500 रुपिस में 6GB 120, 8GB 16,000 रुपिस में 8GB 120, 8GB 17,000 रुपिस में Infinix का एकी वेरियंट आता है 8GB 120, 8GB OV 15,000 रुपिस में आप बात करते हैं कौन सा फोन लेना चाहिए दोस्तों यहाँ पे बहुत चरे Confuse आने लेकिन मैं आप लोगों को बता दू अगर अब लोग एक ट्रस्टेबल फोन ब्रेंट के साथ जाना चाहते हो लॉंग टाइम यूज करनी के लिए एक ब्रेंट के साथ जाना चाहते हो तो मैं साजेस्ट करूँगा IQ को यहाँ बहुत चरे लोग नाराज हो जाएगा क्यूंकि Infinix का फोन में रिकेर्मेंट नहीं करा मुझे ऐसा लगता है कि Infinix का जो UI है न ओ थोड़ा सा और भी बेटार होना चाहिए UI में थोड़ा सा लेक बेग रहे है अगर आप 15,000 दे रहे हो उसी तरीके से आप फोन भी लेना चाहते हो न कि अच्छा फोन हो इसलिए मैं IQ को सजेस्ट कर रहे हूँ अभी आप देखिए कि आप कौनसा फोन पसंद करते हो आप कौनसा ब्रेंट के सा जाना चाहते हो दोनों फोन का जो स्पेसिफिकेसान ने ओ बिल्कूल सेम है कहीं पे भी डिफारेंस नहीं है हाँ कैमेरा में थोड़ा बहुत बेटर पिक्चर क्वालिडी आईकू में मिलता है आपको डिसाइड करना है कि कौनसा ब्रेंट के सा जाना है क्योंकि स्पेसिफिकेसान दोनों ही फोन का सेम है मैं आप लोगों को साजेस्ट कर दिया हूँ अभी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओ कि कौनसा फोन बाइक कर रहे हो या कौनसा फोन आपके पास है वीडियो अच्छा लगा? लाइक सस्क्राइब से यार जरूर करना मिलते हैं एक लेक फ्रेज मेडियो में